Nirjala Ekadashi 2024 में कब है, जिसे भीम एकादशी भी कहते हैं? इसकी पूजा की विधि क्या है, इस दिन क्या दान करना चाहिए, इस दिन कैसे व्रत रखना चाहिए, शुभ मुहूर्त क्या है। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास। Nirjala Ekadashi 2024 date, time, पूजा विधि। हिंदू धर्म में एकादशी तिथि का बहुत ही अधिक महत्व होता है। ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को निर्जला एकादशी के नाम से जाना जाता है। एकादशी तिथि भगवान विष्णु की पूजा के लिए समर्पित है। एकादशी तिथि को व्रत रख कर विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा अर्चना की जाती है। ज्येष्ठ माह में वर्ष की सबसे कठिन मानी जाने वाली निर्जला एकादशी का व्रत रखा जाता है। ये व्रत ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को रखा जाता है। पांडव भाइयों में से भीम ने ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को बगैर जल ग्रहण किए एकादशी का व्रत किया था। इस व्रत को करने के कारण भीम को मोक्ष और लंबी आयु का वरदान प्राप्त हुआ था। निर्जला एकादशी को एकादशी व्रतों में विशेष माना जाता है और इससे वर्ष भर के एकादशी व्रत के बराबर कर माना जाता है। पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 17 जून को प्रातः चार बजकर तैंतालीस मिनट से शुरू हो जाएगी और अगले दिन 18 जून को सुबह छः बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। निर्जला एकादशी व्रत 18 जून मंगलवार को रखा जाएगा। निर्जला एकादशी पूजा विधि। सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाएं। घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें। भगवान विष्णु का गंगा जल से अभिषेक करें। भगवान विष्णु को पुष्प और तुलसी दल अर्पित करें। अगर संभव हो तो इस दिन व्रत भी रखें। भगवान की आरती करें। भगवान को भोग लगाएं। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीज़ों का भोग लगाया जाता है। भगवान विष्णु के भोग में तुलसी को जरूर शामिल करें। ऐसा माना जाता है कि बिना तुलसी के भगवान विष्णु भोग ग्रहण नहीं करते हैं। इस पावन दिन भगवान विष्णु के साथ ही माता लक्ष्मी की पूजा करें। इस दिन भगवान का अधिक से अधिक ध्यान रखें। निर्जला एकादशी महत्व। इस पावन दिन व्रत रखने से सभी तरह के पापों से मुक्ति मिल जाती है। इस व्रत को करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार एकादशी का व्रत रखने से मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। एकादशी पूजा सामग्री लिस्ट। श्री विष्णु जी का चित्र अथवा मूर्ति, पुष्प, नारियल, सुपारी, लौंग, धूप, दीप, घी, पंचामृत, अक्षत, तुलसी दल, चंदन, मिष्ठान। निर्जला एकादशी में आप दान भी किया जाता है, तो दान में आप ठंडे ठंडे चीज़, क्योंकि ये उमस गर्मी वाला मौसम होता है, तो इसमें आप पंखा दान कर सकते हैं जिससे कि ठंडा मिले। घड़ा, मिट्टी का घड़ा कर सकते हैं। उसके बाद इस सीज़न में जो भी फल मिलता है वो सब आप पंडित जी को दान कर सकते हैं। और दान करने के बाद ही व्रत का पारण किया जाता है। तो पारण में आप रोटी बनाया जाता है जी, रोटी खाया जाता है और रहर का दाल जो होता है उसको बनाया जाता है, उसमें घी लग घी से छौंका जाता है और आलू का चोखा होता है वो बन बनाया जाता है पारण में और वही खा के पारण किया जाता है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये निर्जला एकादशी व्रत वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching.